अभी सेन का टाइम चर रहा है और अगर आप अंडर 40,000 तक एक बेस्ट लेटाप पचेस करना चाहते हैं तो ये वीडियो पुरा जरूर देखें इस वीडियो में मैं डेल, HP, Leno और सारे लेटाप कंपनी के डिल्स बताने वाला हूँ तो वीडियो एंड तक जरूर देखें और टाइम टो टाइम डिल्स के लिए मेरा टेलिग्राम चैनल भी जॉइन कर सकते हैं जहाँ पर मैं सिर्फ बेस्ट प्रोडेक्ट के डिल्स बताता हूँ अब वीडियो श्टार्ट करते हैं यू सिरीज वाले लेटाप से जो आपके सारे नॉर्मल टास्क इसनी अंडर कर लेता है और ये इस सेम बैटरी कैपसिटी में एस सिरीज से बेटर बैटरी बैकप प्रोड़ाइट करता है तो ये है एसरेस पैल लाइट फाइल जो आई फाइफ टॉल जैम प्रोसेसर के साथ आता है इस सेल से पहले 45,000 रूपिस कॉस्ट कर रही थी बट इस सेल में 39,000 रूपिस कॉस्ट कर रही है विद 4,000 रूपिस एश्टा काड ओफर तो इसकी डिल प्राइज है 35,000 रूपिस और इस बजट में ये एक बेस्ट आप्शन हो सकता है नेस्ट लैप्टॉप है डेल वोस्टो फिप्टीन आई फाइफ टल जैम प्रोसेसर जो सेल से पहले 47,000 रूपिस कॉस्ट करती थी बट इस सेल में 43,000 रूपिस कॉस्ट कर रही है और इसमें 7,500 रूपिस का काड ओफर देखने को मिलता है तो इसकी डिल प्राइज है 35,500 रूपिस जिसमें आपको 8 GB के रैम मिलती है बट आप इसे इन फूचर 32 GB तक रैम अगरेट कर सकते हैं अब अगर बात करें इन बैकलेट कीबोड आये लैपटाप की तो HP 15S एक बेस्ट आपशन हो सकता है i5 12 रूपिस जो कभी 50,000 रूपिस कॉस्ट करती थी बट इस सेल में 47,000 रूपिस कॉस्ट कर रही है विथ 8,000 रूपिस के काड आफर तो इसकी फाइनल डिल प्राइज है 39,000 रूपिस और अगर आपको एक बेस्ट बैटरी बैकप वाले लैपटाप चाहिए तो आप HP और Dell के साथ जा सकते हैं जिसमें 42 वाट आप की बैटरी मिलती है जो राउंड 5-6 गंटे का बैटरी बैकप प्रोवाइट करती है अब अगर आप बैटरी से थोड़ा कंप्रोमाइज कर सकते हैं बट आपको Slim Lightweight कैटेगरी में एक पौरफूल प्रोसेसर वाले लैपटाप चाहिए तो इन डो लैपटाप में से आप कोई भी चूज कर सकते हैं इसमें S-series का प्रोसेसर लगा है जो U-series से बैटर परफॉमेंस प्रोवाइट करता है बट इनकी बैटरी बैकप U-series के कंपेर में थोड़ी कम मिलती है तो यह है Asus VivoBook 15 i5 12500H प्रोसेसर जो सेल से पहले 50,000 और इवन कभी 55,000 रुपिस कौश्ट करती थी बट इस सेल में 48,000 रुपिस कौश्ट कर रही है विच 7,500 रुपिस कार ओफर तो इसकी डिल प्राइस है 40,500 रुपिस Asus में आपको 15.6 इंच की डिस्प्ले मिलती है लेकिन अगर आपको 14 इंच डिस्प्ले साइज में लैप्टॉप चाहिए तो आप Leno IdeaPad Sling 3 के साथ जा सकते हैं जो सेल से पहले 55,000 रुपिस तक कौश्ट करती थी बट इस सेल में 47,000 रुपिस कौश्ट कर रही है इसकी डिल प्राइज है 38,500 रुपिस Asus और Leno में आपको डिस्प्ले साइज डिफर मिलता है तो आप स्क्रिंग के अकर्डिन लैप्टॉप पर चेस कर सकते हैं अब बात करते हैं एक गेमिंग लैप्टॉप के बारे में जो आपको इस सेल में बिलो 40,000 रुपिस कौश्ट करेगी यह हैं Leno IdaPad Gaming 3 Ryzen 5 with RTX 2050 ग्राफिस कार्ड ये लैप्टॉप सेल से पहले around 48,000 रुपिस कौश्ट करती थी बट इस सेल में 44,000 रुपिस कौश्ट कर रही है with 4,000 रुपिस एश्टा कार्ड ओफर तो इसकी डिल प्राइज है 40,000 रुपिस इसमें 8 GB के रहे मिलती है बट आप इससे 32 GB तक अपग्रेट कर सकते हैं तो ये थे वो टॉप बेस लैप्टॉप जो आपको इस सेल मिस नहीं करने चाहिए आप अपने प्राइटी वाइस कोई भी लैप्टॉप चूश कर सकते हैं अगर आपको कोई भी लैप्टॉप रिलेटेट इसू है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं और टाइमली डिल्स के लिए मेरे टेलिग्राम चैनल भी जोइन कर सकते हैं और मैं अपने इस चैनल पर ऐसी टेक लेटिड वीडियो से लेकर आते रहता हूँ तो आप सब्स्राइब कर लेए धन्यवाद